नमस्कार साथियों, thedignity के यूट्यूब चैनल पर मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अभी पेपर देकर आ रहे हैं या पेपर देकर आए हैं तो आप सभी अभी थोड़ा रिलैक्स कर रहे होंगे। बच्चों के दिमाग में जो सबसे पहला प्रश्न आता है वो प्रश्न ये आता है कि सर ये जो Airforce है, Airforce में जो हमने पेपर दिया है आपका, उसमें कितनी आपकी Cutoff जा सकती है ताकि हम आगे की रणनीति बनाएं। तो ये जो वीडियो है ये आपका उस Airforce के एग्जाम से संबंधित है। हमारे पास जो भी डाटा कलेक्ट हुआ है टेलीग्राम के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, उन सभी माध्यमों से आपका जो है डाटा इकट्ठा करने के बाद हम इस आपकी एक्सपेक्टेड Cutoff पर आए हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि इससे पहले भी हमने कई एग्जामों की Cutoff जो है वो बनाई है। आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं, चाहे वो राजस्थान का रीट का हो, चाहे मध्य प्रदेश कांस्टेबल का हो, और वो Cutoff लगभग लगभग आपका निन्यानबे परसेंट सही आपका जो है ठहरती है जब उसका आपका जो रिजल्ट जो है वो घोषित होता है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि चैनल में पहली बार आप उपस्थित हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। सबसे पहले अगर हम इस पेपर की बात करें दोस्तों, तो इसमें आपका जो लास्ट Cutoff है वो अगर आप देखेंगे तो लास्ट आपकी जो Cutoff है उसमें एक्स ग्रुप या साइंस की अगर बात की जाए तो मेल की जो Cutoff है वो 39.5 थी, वहीं फीमेल की Cutoff जो है 23 थी। दोनों के बीच में बहुत ज्यादा अंतर है क्योंकि Airforce में महिलाएं जो हैं वो बहुत कम पार्टिसिपेट करती, ठीक है। वहीं अगर हम वाई ग्रुप की बात करें, अदर की बात करें, तो उसमें आपका जो मेल है उसकी Cutoff गई थी 40.5, वहीं फीमेल की 27.5। एक अच्छा खासा गैप था मेल और फीमेल के बीच में, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि फीमेल बहुत कम पार्टिसिपेट करती, बहुत कम बच्चे जो हैं आपकी, बहुत कम महिलाएं जो हैं या आपकी बहुत कम विद्यार्थी जो हैं महिला वर्ग की आपका जो है Airforce में पार्टिसिपेट करती हैं, फॉर्म भरती हैं। अगर हम इसकी सेक्शनल Cutoff की बात करें तो sectional Cutoff last exam की आपकी फिजिक्स की सात तक गई थी, इंग्लिश की आठ, मैथ की सात और रागा की पंद्रह। इस बार की अब अगर जो एक्सपेक्टेड Cutoff मैं आपको बताने जा रहा हूं, उससे पहले अगर मैं पेपर के लेवल की बात करूं तो लेवल में आपका फिजिक्स और मैथ इन दोनों का लेवल लगभग लगभग पिछले एग्जाम जैसा ही था। मतलब ना बहुत ज्यादा टफ बोल सकते हैं, ना ही बहुत ज्यादा आपका जो है इजी बोल सकते हैं, एक मॉडरेट लेवल था जैसा पिछले एग्जाम में था। लेकिन जैसा विद्यार्थियों से हमें आपका जो है इंफॉर्मेशन मिली, उनके नंबर्स मिले हैं, उनसे आपकी चर्चाएं हुई हैं, तो पता चला कि इंग्लिश का पेपर पिछले बार से इस बार थोड़ा सा इजी था। इसी बार इस, इस कारण से इंग्लिश की जो सेक्शनल Cutoff है वो इस बार बढ़ेगी और रागा का तो आपका उस, उतना ही रेंज था जितना पिछली बार था, ना ज्यादा टफ था ना ज्यादा इजी था। तो इस बार थोड़ा सा Cutoff जो है सेक्शनल आपकी जो बढ़ेगी वो इंग्लिश की बढ़ेगी। और आप सभी विद्यार्थी जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सब भी एग्जैक्ट आपका कितना नंबर आ रहा है अगर आप उचित तरीके से कमेंट में बताएंगे तो हम और सटीकता के साथ आपका जो है, क्योंकि जितने नंबर्स ऑफ स्टूडेंट बढ़ते जाते हैं Cutoff की सटीकता उतनी बढ़ती जाती है। तो अगर हम एक्सपेक्टेड Cutoff की बात करें तो अगर हम सेक्शनल Cutoff देखें दोस्तों तो सेक्शनल Cutoff में इंग्लिश में इस बार नंबर थोड़ा ज्यादा जाएंगे, लगभग 11 से 12। वहीं मैथ के 8 से 9, फिजिक्स के भी 8 से 9 और रागा के 17 से 18। मतलब ज्यादा डिफरेंस आपको इन तीन में देखने को नहीं मिलेगा। ज्यादा डिफरेंस आपको किसमें देखने को मिलेगा? इंग्लिश में। और इसी कारण से आपकी जो फाइनल Cutoff बनेगी वो फाइनल Cutoff में एक्स ग्रुप की अगर बात की जाए तो पुरुष वर्ग की या मेल की 32 के आसपास जाएगी और फीमेल की 27। वहीं वाई ग्रुप की अगर बात की जाए तो 38 जाएगी आपकी मेल की और 33 के आसपास जाएगी फीमेल की। आप सभी कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। ये बिना नॉर्मलाइजेशन वाले मार्क्स है दोस्तों। नॉर्मलाइजेशन का मार्क्स आपको एक प्रकार से अगर आप समझो तो वो बोनस है। ये मैंने जो भी आपको बताया है लास्ट ईयर का और इस बार का, ये बिना नॉर्मलाइजेशन के है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन तो आप देखिए वो एक प्रकार से बोनस होता है और उसका प्रभाव आगे आपको देखने को मिलेगा। ये विदाउट नॉर्मलाइजेशन आपकी कितनी Cutoff जा सकती है ये मैंने आपको यहाँ पर बताया है। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा। कमेंट बॉक्स में अपने नंबर जरूर लिखिएगा ताकि हमारी जो डिजिटल टीम है वो आपको कमेंट सेक्शन में उचित समाधान प्रदान करेगी। धन्यवाद।